नमस्कार, जोहार, मैं कृष्णा गुप्ता और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND. झारखंड में अगले तीन दिन तक भारी बारिश का पूर्वानुमान, वज्रपात और ठनका का अलर्ट, रहे सावधान। शनिवार को पूरे दिन तीखी धूप रहने के बाद देर शाम से मौसम में बदलाव हुआ। फिर रात साढ़े नौ बजे से मानसून अचानक से सक्रिय हुआ और देर रात दो घंटे तक जमकर बारिश हुई। मौसम विभाग के मुताबिक राजधानी रांची और इससे सटे दो जिलों में बारह बजे रात तक मानसून सक्रिय रहा। आज सुबह से राजधानी रांची समेत राज्य के अधिकांश हिस्से में बादल घिरे हुए हैं। मौसम में उमस बनी हुई है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि रांची के अलावा गुमला, सिमडेगा आदि जिलों में भी अच्छी बारिश हो रही है। मानसून की सक्रियता से अगले तीन दिन तक बारिश जारी रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार 2 अगस्त तक राज्य के लगभग सभी स्थानों पर गर्जन के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। इस दौरान अधिकतम तापमान में भी किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। रांची समेत इन 10 जिलों के लिए मौसम विभाग का अलर्ट। 30 और 31 जुलाई को लातेहार, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, रांची, खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और रामगढ़ समेत कई अन्य जिलों में भी भारी बारिश की चेतावनी रांची स्थित मौसम केंद्र ने दी है। मौसम विभाग की ओर से 30, 31 जुलाई और 1 अगस्त के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ इससे होने वाले असर और असर को कम करने के तरीके भी मौसम विभाग की ओर से बताए गए हैं। उनचास फीसदी कम हुई बारिश। झारखंड में अभी औसत से उनचास फीसदी कम बारिश हुई है। इसके कारण यहां धान की रोपनी भी बुरी तरह प्रभावित हुई है। कृषि विभाग के आंकड़ों के अनुसार राज्य में अभी लक्ष्य से काफी कम मात्रा यानी कि तेरह फीसदी ही धान की रोपनी हो सकी है। जानकारों के मुताबिक खेती के लिए बारिश अब तक 436 मिलीमीटर से ज्यादा होनी चाहिए थी। राज्य में कई जिले ऐसे हैं जहां अब तक रोपा नहीं हुआ है। उनमें खूंटी, गढ़वा, पलामू, लातेहार, सरायकेला, हजारीबाग, रामगढ़, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो आदि जिले हैं। वज्रपात से कैसे सुरक्षित रहें? मौसम खराब होने और गर्जन होने पर ऐसे करें बचाव। घर के खिड़कियां, दरवाजे बंद रखें। दरवाजे और मेटल की चीज़ों के पास खड़े ना हो। अगर किसी पानी वाली जगह है तो तुरंत बाहर निकलने की कोशिश करें। पानी में छोटी नाव, स्विमिंग पूल, झील, नदी या जल के किसी भी अन्य स्रोत में नाव आदि पर सवार ना हो तो तुरंत वहां से निकल जाएं। बच्चों को बिजली के किसी भी उपकरण से दूर रखें। मोबाइल चार्जर या किसी अन्य उपकरण को प्लग करने के साथ उसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। ज़्यादा देर तक बिजली कड़कती है तो स्थानीय राहत और बचाव एजेंसी से संपर्क साध सकते हैं। अगर बिजली चली भी जाए तो भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का स्विच को बार बार ना छुए। बिजली के खंभों और टावरों से दूरी बरतें। वाहनों से निकलकर तुरंत सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं। फसलों और फलों को भी हो सकता है बारिश से नुकसान। कहा गया है कि बारिश की वजह से कृषि और बागवानी फसल को नुकसान हो सकता है। निचले इलाकों में जल जमाव की वजह से लोगों को परेशानी होगी, इसलिए जल निकासी की उचित व्यवस्था करें। पके हुए फल एवं सब्जियों की तुड़ाई करके उन्हें सुरक्षित जगहों पर रखें। जल जमाव वाले क्षेत्रों में जाने से बचें।